पूरे विश्व को अपनी जखड में ले चुके, कुरोणा वारस ने भारत में अपनी पकड मस्बूत कर ली है, आपको बता दे कि यहाँ पर कुरोणा पॉजिटिव मरीजों का आखड़ा लगातार बढ़ता ही जा रहा है इसी के तहट शिक्षानगरी कोटा में पूर्व UIT अध्यक्ष रामकुमार महता ने जनता से सरकारी नियमों की पालना करने और साथ ही में समाजिक दूरी बनाये रखने की अपील की रामकुमार महता ने कहा कि शेहरवासी लॉकडाउन की पालना करे और घरों पर ही रहे ताकि इस महमारी को हराया जा सके इसी के साथ उन्होंने उध्योग पतियों और व्यापारियों से भी आग्रह किया कि वो जुरत्मन लोगों के लिए सामजिक सरुकार निभाते हुए भामाशा का कारे करे एवन टीवी का जो आवान है उसके अनुसार में सभी पोटावासी हमारे आमनागरिकों को हमारे उध्योग पतियों को व्यापारी भायों से आग्रह करूँगा कि वो जनीत और गरीब लोगों की सेवा के लिए भामाशाओं के रूप में आगे हाथ बढ़ाएं और उनकी सेवा करके जो उनकी जरूरते हैं उनमें भागीदार बने और एक पुण्डे कमाएं निश्चित रूप से हैं कोटा में हमारे प्रशाशन ने निश्चित रूप से 14 से कारवाई करते हुए इसका प्रभावी नेंतन किया है और मैं हमारे कोरोना वारियर्स को जिसमें मुखे रूप से हमारे मेडिकल टीम और कोटा मेडिकल कोरेज प्रशाशन जिरों ने अपने अथक प्रियासों से हम अधिक कान से जो मरीज थे उनको ठीक करने का एक नया इत्यास और कीतिमान बनाया है मैं उनको बहुत बहुत बदाई देता हूं और सर्वाश्यों से अपील करता हूं कि प्रशाशन के निर्देवसे की पालना करते हुए घर पे रहे हैं